इस क्लास के अंदर, इस लेक्चर के अंदर हम exploratory data analysis करने वाले हैं और हम इस exploratory data analysis को करने के साथ साथ कुछ चीज़ें, कुछ पॉइंट्स मद्देनजर रखते जाएंगे, कुछ स्टैटिस्टिक्स की टर्म्स भी सीखेंगे। तो स्टैट भी इसके अंदर मर्ज होगी, मार्कडाउन की लैंग्वेज भी इसके अंदर मर्ज होगी और आपके जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं डिफरेंट exploratory data analysis के वो भी मर्ज होंगे। क्यों? क्योंकि दुनिया इतनी फास्ट पेस हो चुकी है कि अब डेटा एनालिस्ट्स को AI के टूल्स यूज करके exploratory data analysis करना आसान हो जाता है कंपैरेटिवली आप अगर खुद से हार्ड कोर कोडिंग करें उसके। तो लेट्स बिगिन। मैं आपको अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद आपके सामने स्क्रीन शेयर हो गई है। कल वाली जो फाइल थी यहाँ पे ओपन थी हमारे पास, मैं इसको सेव कर लेता हूँ। And now we are going to make a folder जिसका नाम हम रखने वाले हैं EDA। EDA के अंदर मैं एक फाइल बनाऊंगा जिसका नाम होगा x, बल्कि इसको मैं बोलता हूँ EDA zero one या जीरो वन EDA बोल देते हैं, zero one underscore EDA dot I P Y N B. Jupyter notebook की मैंने फाइल बना ली है एक सेपरेट फोल्डर में, ठीक है। So now we will work on this file. हमने यहाँ से machine learning वाला जो हमारा एनवायरनमेंट है उसे सिलेक्ट कर लेना, जिसके अंदर मैंने अपनी लाइब्रेरीज इंस्टॉल की हुई हैं। अब जो लाइब्रेरीज हमने इंस्टॉल की हैं ऑलरेडी, उनके ऊपर हम काम करेंगे या हम उनको दोबारा से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहली जो लाइब्रेरी है मैं आपको बता देता हूँ, जो इस पूरे टास्क के अंदर हम यूज करने वाले हैं वो है आपकी Pandas. Pandas सेकंड है हमारी matplotlib, तीसरी हमारी numpy है, and the fourth one is seaborn. ये चार लाइब्रेरीज हैं। बाय द वे अक्सर औकात आप सीक्वेंस को कुछ इस तरीके से लिखते हैं, numpy सेकंड पे आती है एंड then seaborn फोर्थ पे, sorry yes something like this. तो अगर आपके पास ये इंस्टॉल नहीं है आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं इस तरह की कमांड लगा के। और ये एक्सक्लेमेशन मार्क क्यों लगाना था, मैंने कल भी आपसे पूछा था जी, कोई बता सकता है एक्सक्लेमेशन मार्क क्यों लगाया यहाँ पे? अगर आपको नहीं पता तो इसको सर्च जरूर कीजिएगा, because this is one of the trick जो Python कोडर्स यूज करते हैं। बाय द वे साथ में माइनस क्यू लिखूंगा तो ये क्वाइटली इंस्टॉल हो जाएंगी सारी की सारी। इनको रन करता हूँ। अब मेरे पास अगर ऑलरेडी इंस्टॉल है तो ये क्वाइटली खुद ब खुद इसको जल्दी जल्दी खत्म कर देगा, otherwise it was going to show me something like requirements already satisfied, कि ये भी इंस्टॉल है, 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 सब कुछ इंस्टॉल है आपके पास, ठीक है। तो हमें यहां से मैं इसकी आउटपुट रिमूव कर देता हूँ, यहाँ पे तीन बट, अ, नुक्तों पे क्लिक करके समथिंग लाइक दिस। तो इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। एक दफा मैंने, मुझे पता चल गया कि मेरे पास ये फाइल पड़ी हुई है, सारा का सारा कुछ इंस्टॉल है। अब नोटबुक को स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पे उसका टाइटल देना जरूरी है। मैं यहाँ पे इसको बोलता हूँ EDA notebook part 1। अब आपको पता होना चाहिए कि ये जो मैं इसके साथ इटैलिसाइज कर रहा हूँ या मैं इसको बोल्ड कर रहा हूँ, ये किस तरीके से कर रहा हूँ। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप परेशान होंगे, एंड इट्स गुड अगर आप परेशान हैं क्योंकि आपने काम नहीं किया। तो ऑथर मैं यहाँ पे लिखता हूँ और यहाँ पे मैं अपना नाम ऐड कर दूंगा इटैलिसाइज करके, समथिंग लाइक दिस। और ये मेरे पास मार्कडाउन के सेल में कंट्रोल एंटर करने के बाद इस तरीके से आ जाएगी EDA notebook part one, author मैंने अपना नाम लिख दिया। तो आप भी इस तरीके से जब भी कोई नोटबुक स्टार्ट करें ये लिख दें, और साथ में अगर आप अपना ईमेल दें तो दैट वुड बी गुड, क्योंकि अगर आप किसी को ये सेंड भी करते हैं तो वो बंदा या बंदी इस चीज़ का आपको एक राइट देना चाहिए उसे कि आपने ये काम किया, ठीक है, ये आपका काम है। बाय द वे यहाँ पे EDA करते हैं और मैं हर एक चीज को लिखने से पहले यहाँ पे उसकी कमांड लाइन भी लिख सकता हूँ, अदरवाइज मैं डायरेक्टली Python का कोड लिख सकता हूँ। तो अब मैं क्या करूंगा, seaborn लाइब्रेरी से डेटा लूंगा और उस पर हम एनालिसिस करेंगे, ठीक है। पहले एक सैंपल डेटा पे हम काम करेंगे, फिर एक ओरिजिनल डेटा पे निकालेंगे। जब हम EDA सीख जाएंगे हम फिर बड़े डेटा पे काम करने वाले हैं। पहले हम करेंगे जी टाइटैनिक के डेटा पे, ऑब्वियसली ये सैंपल डेटा सेट है और इजी टू अंडरस्टैंड है, इस वजह से कॉन्सेप्ट आपको समझ आ जाए। फिर हम रियल लाइफ के दो तीन डेटा सेट्स पे EDA और डेटा रैंगलिंग करने वाले हैं, राइट। सबसे पहले इस पे काम करते हैं। सबसे पहले आप क्या करते हैं, इंपोर्ट लाइब्रेरी। सबसे पहला स्टेप जब भी आप Python में कोडिंग करते हैं data science की, इंपोर्ट करते हैं लाइब्रेरीज। यहाँ पे करते हैं जी import pandas as pd, import numpy as np, import matplotlib dot pyplot as plt, and then import seaborn as sns. By the way, इसी EDA के अंदर ही आपको मैं डेटा visualization भी सिखाने वाला हूँ कि डेटा को visualize कैसे किया जाता है और उसकी सेंस कैसे बनाई जाती है, ठीक है। सो ये लेक्चर सारे के सारे एक प्रोफेशनली एक प्रॉपर नॉलेज बेस के साथ कंबाइन करने का फायदा ये है कि आपको फौरन से पता चल जाएगा कि अगर ये बंदा exploratory data analysis करवा रहा है तो उसकी वजह क्या है, क्यों करना है हमने, Python यूज करना है तो कौन कौन सी लाइब्रेरीज करनी है, डेटा visualization कैसे होगा, स्टेटिस्टिक्स के टर्म्स कैसे यूज होंगे। तो ये कंबाइंड फॉर्म में आपके पास पूरी की पूरी नोटबुक आने वाली है, ठीक है। अब मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा बंद कर लेता हूँ ताकि आप स्क्रीन बड़े वाली देख सकें। अब हम यहाँ पे लिखते हैं जी बारी बारी, इसको मैं रन करता हूँ। रन किया, ये मेरे पास सारी की सारी लाइब्रेरीज ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ठीक है। हमारे पास लाइब्रेरीज जो हैं वो इंपोर्ट हो गई हैं। यहाँ पे लाइब्रेरीज इंपोर्ट हुई हैं, वहां से आप लोगों ने कैमरे बंद कर दिए हैं। That's really good and somehow it's not, खैर बाय द वे जो भी है चल रहा है, दैट्स फाइन। अच्छा, दूसरा तरीका होता है आपका डेटा लाने का। अब हमने डेटा को लेके आना है, डेटा फ्रॉम seaborn, मैं वहां से लेके आ रहा हूं। अब आपको पता है ना कि अगर आपका अपना डेटा है तो कैसे रीड करना है, वो पता है ना आपको, कोई मसला तो नहीं जो कल मैंने सिखाया था, ठीक है। तो अगर अपना डेटा होगा तो उसको भी देखेंगे, but for now we are loading data from seaborn. तो यहाँ पे डेटा फ्रेम के वेरिएबल के अंदर स्टोर करते हैं S N S dot load, data set का जो फंक्शन है उसे लगाएंगे और यहाँ पे हम टाइटैनिक लिखेंगे।
तो ये एरर क्यों दे रहा है, कोई बता सकता है ये एरर क्यों आ रही है? कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ये एरर क्यों आ रही है? आपके पास भी सेम एरर आई है। समझ आई बात की? हमने इसको स्ट्रिंग में लिखना होता है, वो मैं भूल गया था, खैर <laughs> इसको स्ट्रिंग में लिखना होता है, तो अक्सर औकात ऐसी एरर्स मैं आपके लिए छोड़ता जाऊंगा, राइट, ताकि आपको समझ आए। स्ट्रिंग में लिखना था, हमारे पास डेटा आ गया। अब यहाँ पे चार चीजें डेटा की आपने देखनी होती हैं टू फील द डेटा। वो चार चीजें कौन सी हैं मैं अभी आपको बताने वाला हूं, and then we are going to see them one by one. अगर आपका डेटा है यहाँ पे, ठीक है, आप इसके चारों सिमतों में डिफरेंट चीजें देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे चारों चीजों में। अगर आपके पास नोटबुक पड़ी है तो प्लीज इसमें आप लिखते जाएं ताकि आपको पता चले कि हम क्या-क्या देखते हैं चारों, चारों साइडों के ऊपर। सबसे पहली चीज हम देखते हैं कि डेटा की कंपोजिशन क्या है, कि डेटा किन किन डेटा टाइप से मिलके बना है, डेटा में कॉलम कितने हैं, डेटा में रोज कितनी है, डेटा की कंपोजिशन क्या है। जैसे इंसानों की कंपोजिशन क्या है जी, हम मट्टी से बने हुए हैं, हड्डियां हैं, हमें कैल्शियम जिसमें होता है, पानी है, ठीक है, इसी तरीके से डिफरेंट चीजें हैं। तो इसी तरीके से डेटा की कंपोजिशन क्या है, डेटा किन चीजों से मिलके बना है, कंपोजिशन। सेकंड होगा डेटा डिस्ट्रीब्यूट कैसे है, यानी कि जब डेटा को प्लॉट किया जाता है तो वो किस तरह की शेप बना रहा है, ठीक है, we will see that data distribution, composition and second one is distribution. तीसरी चीज है जी हमारे पास डेटा का आपस में कंपैरिजन आपने देखना है। फॉर एग्जांपल दो कॉलम है, एक में जेंडर है और एक में एज है, तो आप मेल वर्सेस फीमेल का कंपैरिजन करेंगे कि मेल की एज कितनी है, फीमेल की कितनी है, उसको बोलते हैं कंपैरिजन, ठीक है। और चौथी चीज आपने देखनी होती है रिलेशनशिप, डेटा का रिलेशन क्या है आपस में, ठीक है, कि किराया जब दे रहे हैं तो किस तरीके से दे रही हैं, अगर फीमेल है तो उनका कितना किराया है, मेल का कितना किराया है, और इनमें सिमिलैरिटीज क्या है, क्या मेल और फीमेल का किराया दोनों इकट्ठे बढ़ रहे हैं या इकट्ठे कम हो रहे हैं। We are going to see that. These are four things या four pillars we are going to see when we are exploring the data, और ये EDA के पिलर्स हैं, ठीक है। इसी तरीके से हम डेटा को एक्सप्लोर करते हैं, कंपोजिशन बना के, डिस्ट्रीब्यूशन बना के, कंपैरिजन देख के या रिलेशनशिप देख के। और अगर ये चार चीजें आपको पता चल जाएं, आप डेटा के बारे में हर एक चीज जान जाते हैं, ठीक है। वही बात है ना, अगर किसी को सुधारना है सबसे पहले उसके बारे में जानना बेहतर होता है।
अगर आपको कोई कह दे यार आपका जो दोस्त है वो सही तरह पढ़ता नहीं है, तो आप उसकी बात पे बैठ के सीधी उसको तरगीब देने लग जाएंगे यार पढ़ना स्टार्ट करो, और हो सकता है वो क्लास का टॉपर हो। So first it's always better to know about that person. इसी तरीके से it's always better to know about the data. अब डेटा में गलतियां हो ना तो उसे सुधारण भाइयों, तो ये तो वो पागलों वाला काम हो ना कि एक चीज में गलती नहीं है और आप अपनी एनर्जी भी वेस्ट कर रहे हैं और अपना टाइम भी वेस्ट कर रहे हैं उस पर। इस वजह से उन चीजों को फाइंड आउट करने के लिए आप ये चार टेक्निक्स को अप्लाई करते हैं, चार मेथड्स को अप्लाई करते हैं। Now we are going to do that one by one. सबसे पहले चीज डेटा की कंपोजिशन कैसे देखनी है हमने। हम यहाँ पे पहला जो सबसे पहला काम होता है वो होता है df dot info। Info का हम फंक्शन यूज करते हैं जिससे हमें डेटा की इंफॉर्मेशन पता चलती है, ठीक है। पहली इंफॉर्मेशन क्या है जी, इस डेटा के अंदर आठ सौ इक्यानवे एंट्रीज हैं। रोज को एंट्रीज भी बोला जाता है, रोज को एंट्रीज भी बोला जाता है। ये रोज वो वाला रोज नहीं है कि रोज, ये एंट्रीज हैं, ठीक है। रोज को एंट्रीज भी बोला जाता है। और जीरो टू एट नाइनटी क्यों है? क्योंकि जीरो इंडेक्स से एट नाइनटी इंडेक्स तक है, ठीक है। अब जिनको इंडेक्स का नहीं पता, पिछली क्लासेस मिस की हैं, प्लीज एक दफा पिछली क्लासेस जरूर लें, वरना आगे आगे मसला होगा। देन टोटल कॉलम्स कितने हैं? पंद्रह। आपको पता चल गया जी एंट्रीज कितनी है, कॉलम्स कितनी है और बाकी चीजें क्या है, ठीक है। अब यहां पे आते हैं सर्वाइव्ड, ये हमें बता रहा है कि ये इंटीजर का कॉलम है, ठीक है, लेकिन हमें नहीं पता कि सच में इंटीजर है कि नहीं। पी क्लास, ये भी इंटीजर का कॉलम वो बता रहा है। अब हम इसको डायरेक्टली ये नहीं कह सकते कि ये डिस्क्रीट है या ये नॉमिनल है, we need to find out that, ठीक है, या ऑर्डर है। देन सेक्स हमारे पास आ रहा है, मेल है या फीमेल है, ठीक है, जिसे जेंडर भी बोलते हैं। एज हमारे पास है जी फ्लोट सिक्सटी फोर, यानी कि फ्लोट नंबर है। अब ये सिक्सटी फोर क्यों आ रहा है, थर्टी टू क्यों आता है, ये बेसिकली इसकी बाइनरी कोडिंग, या आप ये कह लें कि ये बिट्स एंड बाइट्स का चक्कर है जो कंप्यूटर साइंस के अंदर होता है। You don't need to worry about that. तो इंट सिक्सटी फोर है, दैट्स फाइन। अगर किसी को ज्यादा इंटरेस्ट है जस्ट चैट जीपीटी पे लिखें, आपको आंसर मिल जाएगा, लेकिन as a data scientist it's fine. ये इंटीजर है हमारे लिए, दैट्स इनफ, क्योंकि हम कंप्यूटर साइंटिस्ट नहीं पढ़ रहे बन रहे, यहाँ पे हम डेटा साइंटिस्ट बन रहे हैं। देन हमारे पास सिबलिंग स्पाउस आते हैं, पार्च आता है, and so on so forth. आप में से कितने लोगों को ये सारे के सारे कॉलम समझ आ रहे हैं कि क्या क्या लिखा हुआ है कॉलम में? ये जो कॉलम है, सर्वाइव्ड है पहला कॉलम, पी क्लास है, सेक्स है, एज है, सिबलिंग स्पाउस है, पार्च है, पेरेंट चिल्ड्रन का है, और बाकी जिनको नहीं आ रहे, आप सबसे पहला काम ये करते हैं कि टाइटैनिक के डेटा सेट में जो कॉलम्स हैं वो क्या क्या हैं वो फाइंड आउट करते हैं ऑनलाइन, या जहां से आप डेटा लेते हैं उससे रिलेटेड डेटा जो होता है, उससे रिलेटेड डेटा जो होता है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप एक डेटा उठा रहे हैं कहीं से या डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, उस डेटा के साथ एसोसिएटेड डेटा को बोलते हैं मेटा डेटा।
वो क्या डेटा होता है? ये सर्वाइव्ड लिखा है तो इस सर्वाइव्ड का मतलब क्या है, और अगर इसमें वैल्यू जीरो है या वन है तो इन दोनों का क्या मतलब है। जीरो है तो वो बंदा फौत हो गया, यानी कि डेड बोलते हैं, वन है तो मतलब सर्वाइव्ड। इसको बोलते हैं मेटा डेटा, ठीक है ना। तो ये मेटा डेटा आपको देखना जरूरी है कि ये जो सर्वाइव्ड का कॉलम है इसमें जो वैल्यूज हैं वो हमने जीरो लिखा है तो उसका क्या मतलब है, वन लिखा है तो उसका क्या मतलब है, ठीक है। इसी तरीके से पी क्लास, इसका मतलब क्या है कि वन टू थ्री ये तीन पी क्लासेस हैं। इसका मतलब आया ये है कि first class, second class, third class या कुछ और है। इसको बोलते हैं मेटा डेटा। सेक्स, मेल या फीमेल लिखा है, ऑब्वियसली आपको समझ आ जाएगी कि ये मेल है या फीमेल है। इसी तरीके से फेयर है इम्बार्क्ड। इम्बार्क्ड का मतलब ये है कि टाइटैनिक जहां से इम्बार्क किया था उसके बाद लोग कहां कहां से उस पर चढ़े थे, तीन चार स्टॉप्स हैं, उनके शहरों के नाम हैं ये, तो आपने वो देखना है इम्पार्क्ड का क्या मतलब है। फिर इम्बार्क टाउन लिखा हुआ है कि किस टाउन से वो लोग बैठे थे, ठीक है। एंड then आपके पास है जी डेक। डेक का मतलब है जैसे वो होते हैं ना floor, first floor, second floor, third floor, इसी तरह डेक होते हैं कि किस डेक पे वो सवार थे। टाइटैनिक का तो पता है ना आपको, बहरी जहाज जो हवा में उड़ता है, हवा में उड़ता है बहरी जहाज? <laughs> नहीं, समुंदर में होता है, ठीक है। अब आप कहेंगे दरिया में भी होता है, कनाल में भी होता है, भाई पानी पे जो चलने वाला है बहरी जहाज वो, ठीक है। अब इस सारी इंफॉर्मेशन अगर आपके पास ना हो और आप data analysis स्टार्ट कर दें, ये ai का मॉडल बना दें कि टाइटैनिक में कितने लोग बचे थे, तो वो खराब ही होना है ना, तो पता ही नहीं किसी चीज का, तो आप क्या उस पर ai मॉडल बनाएंगे, समझ आई? इस वजह से ये मेटा डेटा लेना जरूरी है। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आज के लेक्चर के फौरन बाद इन सभी चीजों को एक दफा जरूर देखिएगा कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। मैं आपको बता भी देता हूं अभी, और जब भी आप देखें तो सबसे पहले मेटा डेटा जरूर देखें। मेटा डेटा क्लियर होगी बात कि मेटा डेटा होता क्या है, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अच्छा, यहाँ पे इसने मुझे बताया था कि ये इंटीजर है, अब इसकी मैं गलती पकड़ने लगा हूं, कैसे देखिएगा। मैं यहाँ पे लिखता हूं df डॉट हेड, यानी कि ऊपर वाली पांच रोज वो मैं प्रिंट करना चाहता हूं। ये जैसे मैंने प्रिंट की, अब मेरे पास सर्वाइव्ड भी आ गया और टॉप की पांच रोज का डेटा भी, zero one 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 zero, P class one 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 one, something like that, sex आ गया, एज आ गई, सिबलिंग स्पाउस आ गया, and so on so forth. मुझे पता चल गया कि ये डेटा इंटीजर तो है जीरो वन, लेकिन ये न्यूमेरिक नहीं है, this is binary data. Binary data क्या होता है, या वो यस होता है या नो होता है, या जीरो होता है या वन होता है, ठीक है। That's another type of data, इसको बोलते हैं या यस है या नो है, बाइनरी डेटा।
बाइनरी क्या होता है? जीरो है या वन है, यानी कि या तो सरवाइव किया है या नहीं किया, यानी कि जैसे जेंडर का डेटा था ना वैसे डेटा। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, नॉमिनल के अंदर लिख सकते हैं, but it's always better you call it as binary data. Zero मतलब ये जो चीज लिखी है वो नहीं हुई, वन मतलब ये चीज यस है, ये नो गिना जाता है, ये यस गिना जाता है। यानी कि अगर कोई सरवाइव किया तो उसमें की, की वैल्यू क्या होगी, वन, ठीक है, नो होगा तो जीरो। यहां तक क्लियर है, कोई मसला तो नहीं है ना? बाइनरी डेटा की समझ आ गई। और AI मॉडल में सबसे ज्यादा बाइनरी मॉडल्स चलते हैं। मिसाल के तौर पे आपके पास एक कैमरा है, आप तस्वीर बनाते हैं, आप उससे पूछते हैं ये बिल्ली है कि नहीं, वो आपको या तो यस कहता है या नो कहता है, इसको बोलते हैं बाइनरी, ठीक है। इसी तरीके से आप पूछते हैं कि ये इतने नंबर हैं, बताओ स्टूडेंट फेल है कि पास है, तो वो उसको भी बाइनरी बोलते हैं, ये फेल है, ये पास है, and so on so forth. इस तरीके से ये डेटा चलता है। ये बाइनरी डेटा है। पी क्लास में जो डेटा है हमें नजर आ रहा तीन एक तीन एक आ रहा है, और हमारे पास आधी इंफॉर्मेशन है यहाँ पे। ऐसे ही है पी क्लास की, मतलब पूरी इंफॉर्मेशन तो नहीं है ना, टू भी है इसके अंदर। तो उसको देखने के लिए हम यहाँ पे डी एफ डॉट टेल करते हैं और यहाँ पे मैं इसको एंटर करता हूँ। अब हमारे पास यहाँ पे टू भी आ गया है, ठीक है। तो हमें पता चल गया कि पी क्लास के अंदर ये वैल्यूज है। Otherwise you can use pandas to show you unique values of a column. कैसे? Let's do it. df dot, हमने अब कॉलम का नाम लिखना है और कॉलम का नाम है पी क्लास, ठीक है, डॉट यूनिक। लेट्स सी ये कुछ प्रिंट करता है या नहीं करता। अगर करेगा then we can have a look, otherwise कोई एरर आएगी तो आप रिजॉल्व करेंगे। नहीं आई एरर, इसका मतलब है कि मेरे पास जो यूनिक वैल्यूज हैं पी क्लास के अंदर वो तीन है, एक है और दो है, यानी कि एक, दो और तीन, तीन वैल्यूज है हमारे पास पी क्लास की। अब आप क्या करेंगे, यहीं पे चेंज करते जाएं, आपको हर किसी की यूनिक वैल्यूज मिल जाएंगी। सेक्स के अंदर मेल और फीमेल है हमारे पास, एज के अंदर क्योंकि यूनिक वैल्यूज ज्यादा हैं इस वजह से हमारे पास एज के अंदर ज्यादा वैल्यूज आएंगी। ये देखें, ये डिफरेंट किस्म की एज है, सही है, समझ आई बात की। और यहां पे आप चेक करें एन ए एन भी आ रहा है। एन ए एन का क्या मतलब है, मैंने कल आपको बताया था Pandas पढ़ाते हुए।
not a number. इसको नान भी बोला जाता है, नैन। मैं इसको नान याद रखता हूँ कि मैंने नहीं खाना क्योंकि मुझे हजम नहीं होता, ठीक है। तो ये मिसिंग वैल्यूज है, जब भी नान आए तो मेरे लिए वो मिसिंग हो जाती है, वहां पे रोटी नहीं होती। So that's a null. Null value भी कहते हैं, नन भी कहते हैं, मिसिंग वैल्यू भी कहते हैं। ये है वो मिसिंग वैल्यूज जिनकी मैं बात कर रहा था, नैन, ठीक है। Then the other one is, अच्छा अब मेरे लिए मुश्किल हो रहा है ये सारे के सारे कॉलम्स को देखना, बारी बारी ऊपर जाके इसको प्रिंट करूं and so on so forth. तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पे df dot columns ये लिख के एंटर करता हूं तो मेरे पास सारे के सारे कॉलम आ जाएंगे। ये हैं जी सारे कॉलम इस डेटा सेट के, ठीक है। समझ आ गई बात की? ठीक हो गया जी। अगर किसी का क्वेश्चन आप प्लीज, अ, चैट में लिखते जाएं, so I can answer that. जिनके पास स्क्रीन खराब आ रही है उनका इंटरनेट का इशू होगा, मेरे ख्याल से मेरी तरफ से ठीक जा रही है, if others can verify that. तो ये कॉलम आ गया हमारे पास। अब एक क्वेश्चन और एक छोटी सी असाइनमेंट है आपकी, एक क्वेश्चन है आपका, फिर छोटी सी असाइनमेंट है। यहाँ पे ये मैंने ब्रैकेट क्यों लिखी है और किन चीजों के साथ ब्रैकेट्स आती है और यहाँ पे ब्रैकेट क्यों नहीं है, यानी कि df dot columns जब मैंने लिखा है तो यहाँ पे ब्रैकेट क्यों नहीं डाली, और यहाँ पे अगर मैं ब्रैकेट डाल रहा हूं तो इन चीजों को क्या बोला जाता है। फंक्शंस के साथ ब्रैकेट आती है, दैट्स फाइन। तो जिसके साथ नहीं आती उसको क्या बोलते हैं, जरा इसको चेक कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि इन दोनों में फर्क क्या है, ठीक है। ओके, अब मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ कि अभी तक जो हमने किया है वो क्या किया है, ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए और क्यों किया, मैं साथ में क्यों भी बता रहा हूँ। सिर्फ कोडिंग नहीं कर रहे हम यहाँ पे, हम सेंस बना रहे हैं डेटा की। कोडिंग वाला काम जो है वो सीधा मैं आपको नोटबुक दे दूंगा, वो कोडिंग भी आपको मिल जाएगी, but we are making sense out of the data. यहाँ पे हमने लाइब्रेरीज इंपोर्ट की, डेटा लेके आए। आपका अपना डेटा होगा तो आप यहाँ पे P D dot read C S V करके भी रीड कर सकते हैं। फिर आप डेटा को समझते हैं कि डेटा में है क्या। ये सारा कुछ है जी डेटा में जो हमने देखा, और हमने उसका मेटा डेटा देखा जो मैंने आपको पहले बता दिया था। एंड देन हमारे पास हेड की हमने कमांड लगाई जिसका मतलब है top five rows of whole data set. Tail का मतलब है बॉटम फाइव रोज, यानी कि दूसरी साइड की फाइव रोज, एक ऊपर वाली एक नीचे वाली, दोनों दोनों कर लें। उससे हमें पता चला डेटा की साख्त का कि डेटा में क्या क्या है। कुछ चीजें हमें अभी भी नहीं पता चल रही थी तो हमने यूनिक फंक्शन यूज करना स्टार्ट कर दिया।
यहाँ पे, जिससे हमें फर्दर इंफॉर्मेशन मिलने लग गई कि डेटा के अंदर क्या क्या है। अब हम कॉलम बाय कॉलम जा रहे हैं, पहले हम पूरे डेटा को देख रहे थे, अब कॉलम बाय कॉलम जा रहे हैं और कॉलम बाय कॉलम देख के हम सारी चीजों का अंदाजा लगा लेंगे कि इसमें क्या चल रहा है, ठीक है। अब एक और तरीका कार है, ये यहाँ पे मैं वन बाय वन करके जो सभी को चेक कर रहा हूँ यूनिक को, what if I do something like df dot unique, let's see, uh, sorry, this is, uh, data frame has no object unique. Uh-huh. ये क्या गलती आ गई, df dot unique, no, number unique, yes, n unique, that was n unique. Okay, तो यहाँ पे हम इस वजह से ये लगा रहे हैं, इससे हमें number of unique values in each column पता चल रही है। अब यहाँ पे आपको एक और सेंस बना के दिखाने लगा हूं मैं, which is going to save a lot of time from you guys अगर आप बड़े डेटा सेट पे काम कर रहे हैं। वो कैसे टाइम सेव करेगा देखिएगा। इसमें अगर दो वैल्यूज हैं तो most probably this would be a binary column. जहां जहां पे दो हैं वो बाइनरी हो सकते हैं और मोस्टली होते भी वो बाइनरीज हैं, ठीक है। तो आपको यहीं से अंदाजा हो जाएगा कि ये बाइनरी है। बाइनरी का मतलब है यस और नो, मेल और फीमेल, हाँ या ना, सो ऑन सो फोर्थ। ये हो गया बाइनरीज। अब चलते हैं आगे। ये जो तीन वाले होते हैं मोस्टली ये ऑर्डिनल होते हैं या नॉमिनल होंगे, ऑर्डिनल या नॉमिनल, ओ या एन, ठीक है, ओ या एन, ऑर्डिनल या नॉमिनल। मतलब ये ऑर्डिनल या नॉमिनल हैं तो ये categorical है, सही है, categorical या क्वालिटेटिव पैरामीटर है, ऐसे ही है, ठीक है। अब चलते हैं आगे। फिर आगे आ जाती है चीज एक और जिसका नाम है 88, और ये हमेशा कॉन्टिन्यूस वैल्यूज होती हैं। 88 टाइप्स ऑफ एजेस हैं यहाँ पे, 88 इयर्स नहीं है, यूनिक वैल्यूज यानी कि 88 किस्म की एजेस पाई जाती हैं। तो ये क्या होगा, ऑब्वियसली न्यूमेरिक, और ये फ्लोट होगा मैक्सिमम, ज्यादा चांसेस ये हैं, ठीक है, न्यूमेरिक एंड फ्लोट। फिर 7 है ये, और यूजुअली ये सिबलिंग और स्पाउस है, मतलब उसके साथ कोई बहन भाई था और उसका स्पाउस यानी कि मियाँ बीवी में से कोई एक पर्सन था या उसके मियाँ बीवी थे, ये फिर नंबर है काउंट का, तो ये डिस्क्रीट हो जाएंगी वैल्यूज ऑटोमेटिकली।
ऐसे ही है जी, डिस्क्रीट ही होंगी ना, क्योंकि हमने पढ़ा है अभी टाइप। इसी तरह पेरेंट थे या चिल्ड्रन थे, उनका नंबर, सात किस्म के नंबर हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात, तो ये भी डिस्क्रीट हो गया, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जब फेयर आ गया, किराया, ठीक है, मतलब टाइटैनिक जो तू की किराया, कितना किराया दिया, तो ये यहाँ पे न्यूमेरिक हो जाएगा। ये भी फ्लोट है, है ये भी numeric but this is float हमारे लिए, जिसको कॉन्टिन्यूस बोला जाता है, ठीक है, फ्लोट कॉन्टिन्यूस है, ओके। तो यहाँ पे आपको अंदाजा लग रहा है ना क्या है, डेक। डेक की कितनी किस्में हैं? सेवन किस्में। अब हम यहाँ पे कंफ्यूज हैं कि ये किस किस्मों की तरफ जाएगा और क्या ये वैल्यूज हमारे पास ऑब्जेक्ट है या क्या है, वी विल सी दैट। और इसी तरह अम्बार्क टाउन, टाउन का नाम हमेशा नॉमिनल नहीं होता, नाम है ना, फैसलाबाद, लाहौर, कराची, क्वेटा, क्या है, नाम है ना, तो ये नॉमिनल ही होगा। हम ये तो नहीं कह सकते कि लाहौर फैसलाबाद तो चंगा है या फैसलाबाद लाहौर से अच्छा है या कराची लाहौर से अच्छा है, वरना लड़ाई हो जाएगी ना। क्यों फिर बीरे, होएगी ना लड़ाई, ठीक है। अगर किसी को नहीं पता फैसलाबादी बीरे बीरे बहुत कहते हैं, तो इसलिए मैंने बीरे बोला बाय द वे। अब यहाँ पे डेक हमारे पास एक कंफ्यूजन रह गई है, उसको देखते हैं। मैं दोबारा से ऊपर जाता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे आपको डेक वाले कॉलम को दिखाता हूँ। दिस इज डेक, और यहाँ पे ए बी सी डी के नाम से डेक है, ठीक है। और अगर इसकी हम यूनिक वैल्यूज निकालेंगे हमारे पास अंदाजा हो जाएगा कि ये क्या है। तो अक्सर औकात आपको एन यूनिक से सारा अंदाजा लग जाता है कि डेटा टाइप कैसी है, उसमें कितनी किस्म की वैल्यूज हैं और whatever is going on there, ठीक है। और आप इन डेटा टाइप्स की बेस पे डिफरेंट प्लॉट्स बनाते हैं, रिलेशनशिप देखते हैं और उनका कंपैरिजन देखते हैं। And there are lot of things going on जो आप Python के अंदर रहते हुए कर सकते हैं, राइट। यहां तक समझ आ गई आपको? अब आप देखें हम डेटा से क्या निकाल रहे हैं, इनसाइट्स निकालेंगे तो इसको जानेंगे अच्छे तरीके से, तो ai ऑटोमेटिक मॉडल बनाएंगे ना इस डेटा पे, ठीक है। अब ये जो हम काम कर रहे हैं ये बेसिकली डेटा की इनसाइट्स हैं, और मेटा डेटा सबसे बड़ी इनसाइट होती है एक डेटा की कि ये क्या है। अब मैं इसको करता हूं यहां से रिमूव। अब डेक की तरफ जाते हैं। ये जो मैंने यहाँ पे ये वाली चीजें लिखी थी, इसको मैं डेक लिखता हूं यहाँ पे, and then I run this. देखें अब हमारे पास A B C D E F G N, फिर बाद में एन एन आ गया। तो डेक के अंदर हमारे पास ए बी सी वाले कॉलम है। इसका मतलब है ये ऑर्डिनल भी हो सकता है कि पहला डेक, दूसरा डेक, तीसरा डेक, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, या ये नॉमिनल भी हो सकता है। We don't know about that. यहां तक बात क्लियर होगी कंपोजिशन की कि कंपोज कैसे हो रहा है डेटा, एवरीथिंग इज क्लियर। एक चीज फिर भी रहती है अभी कंपोजिशन में ही तो आता है ना कितनी मिसिंग वैल्यूज हैं।
क्या ख्याल है? अब उसको कैसे देखना है? मैं यहाँ पे लिखता हूं फाइंड मिसिंग वैल्यूज। अब हर कॉलम में मिसिंग वैल्यूज भी होती हैं। इसका पहला तरीका क्या है, मैं df डॉट इन्फो लिखता हूं। यहां पे आठ सौ इक्यानवे टोटल हैं वैल्यूज हर एक कॉलम की, जिसमें आठ सौ इक्यानवे से कम होंगी वो उतनी उसमें मिसिंग वैल्यूज होंगी, ठीक है। मतलब खाली डब्बे, डेक के खाली डब्बे। और अगर आपको मैं दिखाऊं वो कैसे नजर आएंगे, मैं पहले इसको सेव कर लूं। कल भी जब, जब मैंने वेरिएबल ओपन किया था ये मसला करने लग गया था। ये मेरे पास डेटा है, ये भी ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो खाली डब्बे आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं डेक के कॉलम पे जाता हूँ, ये वाले, इसको मिसिंग वैल्यू कहते हैं कि इस बंदे का पता ही नहीं है किस डेक में था, इस बंदे का भी नहीं पता किस डेक में था, ल-, बंदी का खास तौर पे वुमेन लिखा हुआ है, ठीक है, पता ही नहीं है हमें, इसका भी नहीं पता किस डेक में थी, थी या था। सो इसको बोलते हैं मिसिंग वैल्यूज, यानी कि कोई एक स्पेसिफिक कॉलम का किसी के बारे में इंफॉर्मेशन ना देना। So that's what we can see in this thing. लेकिन यार अगर हमने Python पे आके भी हाथों से कैलकुलेट करना है कि सात सौ चौदह माइनस आठ सौ इक्यानवे माइनस सात सौ चौदह, फिर तो सर गया ना। मतलब Python पे काम कर रहे हैं और हमने हाथ से ये काम करना है। इसके लिए अगर किसी ने प्रैक्टिस की है, जो मैंने आपको अपना ग्यारह घंटे की वीडियो दी थी उसमें मैंने बताया df dot is null, यानी कि df के अंदर इज का मतलब जो है, नल का मतलब खाली डब्बे, वो देखते हैं। अब जैसे मैं इसको रन करता हूं तो जहां जहां पे खाली डब्बे होंगे वहां वहां पे ट्रू आ जाएगा, और जहां पे खाली डब्बे नहीं होंगे यानी कि कोई चीज फिल है वहां पे फॉल्स आ जाएगा। लेकिन मजा नहीं आया इस चीज का, क्यों? क्योंकि हमें एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इज नल के बाद डॉट सम लगा देंगे, यानी कि हर कॉलम में ट्रू और फॉल्स को चेक करने के बाद हमें ट्रू वैल्यू बता दो। And here you go, exact number आपके पास आ गया है कि कितनी वैल्यूज आपके पास मिसिंग हैं और कितनी आपके पास मिसिंग नहीं है। इसका मतलब है कि पहले तीन कॉलम्स में कोई भी मिसिंग नहीं है एंड आगे बाकी वाले कॉलम्स के अंदर एक सौ सतहत्तर मिसिंग है एज में, डेक के अंदर सिक्स एटी एट मिसिंग है और यहाँ पे इम्बार्क टाउन में दो मिसिंग है। So what we can do, we can also take a percentage कि कितने परसेंट मिसिंग है और उसकी बेस पे हम अंदाजा लगाते हैं। परसेंट कैसे लेंगे, कोई बता सकता है परसेंट कैसे लेंगे इसका? मैं चाहता हूं कि एक सौ सतहत्तर के बजाय यहाँ पे डिवाइडेड बाय आठ सौ इक्यानवे होके मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड हो, तो कैसे लेंगे हम?
नहीं, मुझे कोड बताएं, ऐसे नहीं। डिवाइडेड बाय आप करेंगे लेंथ का कॉलम लगाएंगे या फंक्शन लगाएंगे length of D F. Length of D F क्या है? 891, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। एंड देन आप करेंगे मल्टीप्लाइड बाय 100। तो इसी फॉर्मूले के अंदर लेंथ ऑफ डी एफ क्या है, यानी कि values divided by total values multiplied by 100, तो ये आपको परसेंटेज उठा के दे देगा। ले जनाब, आपके पास परसेंट के अंदर वैल्यूज आ गई। Python का मजा आ रहा है, मतलब हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ कोडिंग कर रहे हैं आधी आधी लाइन की, ये पूरी लाइन भी नहीं लिख रहे हैं हम, आधी आधी लाइन है और चीजें हमारे सामने उठ के आ रही हैं। हमें पता चल गया कि 19% एज की मिसिंग है, 0.2 एम्बार्क्ड की है, लेकिन 77 टेक की मिसिंग है। So we can have an idea यहाँ पे कि जब हमारे पास वैल्यूज 80% से ज्यादा मिसिंग हो तो हम उस कॉलम को उड़ा देते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। 70 से ज्यादा हो तब भी उड़ा देते हैं, 60 से ज्यादा हो उस कॉलम को तब भी उड़ा देते हैं डेटा में से, 50 से ज्यादा हो अक्सर औकात तब भी उड़ा देते हैं बेस्ड ऑन द डेटा सेट। अगर 50 से कम हो, यानी कि 30 से 50 के दरमियान दरमियान या उससे भी कम हो, तो उन्हें हम इम्प्यूट करते हैं, यानी कि हम सारे डेटा की बेस पे अंदाजा लगा लेते हैं। मैं एक मिसाल आपको दी थी कि हमारी एवरेज क्या है क्लास की हाइट 5.5, तो अगर किसी की हाइट हमें नहीं पता तो हम अंदाजा लगा सकते हैं कि 5.5 ही ठीक है, ना होने से कुछ होना बेहतर है। तो उसके तरीके कार हैं, there are many methods to impute, impute और calculate missing values, and this is one of the hot topics in data science. अगर आपको मिसिंग वैल्यूज इंप्यूट करना आती है, आप डेटा रैंगलिंग ऐसे चुटकियों में कर सकते हैं। और machine learning में सबसे ज्यादा काम इस पे हुआ पड़ा है, डेटा प्री प्रोसेसिंग के अंदर मिसिंग वैल्यूज इंप्यूटेशन पे। And there are few algorithms out there, बड़े तरीके कार हैं, जहां पे मैं अभी आपको बताने लगा हूं कि व्हाट आर द मेथड्स और techniques to impute missing values. This is your assignment कि आज के दौर में Python के data science या एनालिसिस के अंदर what are the techniques to impute missing values in a data, और कोशिश करें उन टेक्निक्स को कोड के थ्रू इस पे अप्लाई भी करें। ये जो हमने टाइटैनिक का डेटा यहाँ पे लिया, तो आपने क्या करना है, ये जितना मैंने कोड आपको बताया इसकी वीडियोस मैं आज रात को इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा। You have to copy this thing, और यहां से आगे आपने मिसिंग वैल्यूज इंप्यूट करनी है वन बाय वन सभी मेथड्स के साथ। That is your assignment, it will take time, लेकिन वो चीज आपको वो सिखाने वाली है जो जिंदगी में कभी आपको भूलेगी नहीं, अगर आप इसको बराए असाइनमेंट ना लें।
अगर इसको समझने के तरीके से करेंगे then you can also do that. Okay, ये हमारी असाइनमेंट है। अगर किसी को नहीं पता तो डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर आप लोग एक दूसरे को बता भी दिया करें what are the methods और techniques to impute missing values. मैं यहाँ पे लिखने भी लगा, assignment, what are the techniques और methods to impute missing slash null values, apply those methods on Titanic data. We are coding in the same notebook. आपने सेम नोटबुक के अंदर इसको हल करना है। यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं if you want to take that one. ये आपकी असाइनमेंट है। और बाय द वे मैंने अपने चैनल पे तरीके बताए हुए हैं, तो आप वहीं पे भी सर्च कर सकते हैं कि नल वैल्यूज को किस तरीके से करना है। यूट्यूब पे भी देखें, इधर उधर लोगों को भी देखें, चैट जीपीटी से भी पूछें। ये आपकी असाइनमेंट है। और ये असाइनमेंट क्यों मैं दे रहा हूँ, इसके ऊपर सारी चीजें आगे डिपेंड करती हैं, ठीक है। और यहीं पे मैं आज का लेक्चर जो है उसे रोकता हूँ। आप इस असाइनमेंट को करने के बाद कमेंट सेक्शन में यूट्यूब के नीचे भी लिखें और आप डिस्कॉर्ड के अंदर भी बताइएगा। और ये तरीकेकार आपने ज़रूर याद करने हैं, because these are the things which are going to help you a lot. मैं यहाँ पे स्क्रीन अपनी स्टॉप करने वाला हूँ and this is how we will start working again in the next lectures.